स्वागत है साथियों आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। साथियों ये सीरीज़ है EVs से, Evs Pedagogy स्पेशल का, जो आपको सीटेट या रीट या kvs या mptet या सुपर टेट का जो एग्जाम होने वाला है उन सब एग्जामों में साथियों बहुत फ़ायदा करेगा, जो कि एमसीक्यू है। चलिए शुरू किया जाए। पहला क्वेश्चन है जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, निम्नलिखित में से हमारे देश के किस राज्य के अधिकतर लोग नारियल के तेल में पक्की हुई समुद्री मछली खाना पसंद करते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है मिजोरम, बी दो बी है ऑप्शन गोवा, और सी है साथियों जम्मू और कश्मीर, और चौथा ऑप्शन है बिहार। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा। अभी आप लोगों के पास पाँच सेकंड का समय है। बताया जाए साथियों इसका सही जवाब क्या होगा। नारियल कहाँ अधिक होता है? जहाँ नारियल अधिक होगा वहीं में ना, उसी प्रदेश में ना लोग नारियल के तेल में मछली पका के खाएगा। तो साथियों मैं आपको बता दूं, गोवा जो है समुद्र के किनारे बसा भारत का एक बड़ा ही सुंदर राज्य है। वहाँ जो है नारियल के तेल में पक्की समुद्री मछली लोग खाना पसंद करते हैं। इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए मित्रों, कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से वह कौन सा जानवर या जंतु है जिसके अग्रदांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। वे दांतों को बहुत अधिक लंबा न होने देने के लिए वस्तुओं को काटते हैं या कुतरते रहते हैं। ऑप्शन नंबर ए में है साथियों दीमक, ऑप्शन नंबर बी में है गिलहरी, और ऑप्शन नंबर सी में है छिपकली, और ऑप्शन नंबर चार में है चूहा। तो साथियों बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। साथियों दीमक तो कभी होगा नहीं और छिपकली कभी होगा नहीं, तो ये दोनों तो कट गया ऑटोमेटिक, बचा आपके पास गिलहरी और चूहा। तो अधिकांश विद्यार्थी क्या करते हैं, चूहा को मार देते हैं, लेकिन चूहा नहीं होगा साथियों। गिलहरी के दांत सदैव जो है बढ़ते रहते हैं, दांतों से काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिसते रहते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा गिलहरी। अगला क्वेश्चन है साथियों, कोई किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का अधिक उपयोग करके अपने खेतों में बार-बार धान की फसल उगा रहा है, ऐसा करने से उसके खेतों की मृदा, ऑप्शन नंबर ए में देखेंगे, केवल धान की फसलों के लिए उपयोगी रहेगी, या ऑप्शन नंबर बी में जुताई के लिए उपयुक्त बन जाएगी, ऑप्शन नंबर सी बंजर हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी कह रहा है अन्य फसलों के लिए भी उपजाऊ बन जाएगी। तो साथियों उर्वरकों और कीटनाशकों को अधिक उपयोग से जमीन धीरे धीरे क्या हो जाता है, अनुपजाऊ हो जाता है। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बंजर हो जाएगी। जब अनुपजाऊ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो बंजर हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। कहा जा रहा है कि शालिनी कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों को पोषण पर आधारित प्रकरण से परिचित कराना चाहती है। शालिनी एक टीचर है जो बच्चों को पोषण पर आधारित प्रकरण से परिचित कराना चाहती है, तो उन्हें पहला ऑप्शन दे रखा है पोषक तत्वों से भरपूर विभिन्न प्रकार के भोजन के उदाहरण देने चाहिए। ऑप्शन नंबर बी में कह रहा है विभिन्न प्रकार के भोजन को प्रदर्शित करने वाले चार्ट का प्रयोग करना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है शिक्षार्थियों को से कहना चाहिए कि वे अपने अपने टिफिन बॉक्स खोलें और उसके तत्वों को अवलोकन करें, उसके बाद उन्हें व्याख्या करनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी कह रहा है श्याम पट पर पाचन तंत्र का आरेख बनाना चाहिए। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा? जब पोषण के प्रकरण पर समझाना हो तो क्या करना चाहिए एक शिक्षिका को बताइए। पहला ऑप्शन के अनुसार अगर पोषक तत्वों के भरपूर विभिन्न प्रकार के भोजन के उदाहरण देना चाहिए, तो उससे देखेंगे साथियों जो ऑप्शन बेहतर हो, इसमें क्या करना होता है, जो सबसे बेहतर ऑप्शन हो, जो सभी ऑप्शन को पुट कर दे, वही इसका राइट आंसर होता है। तो अगर ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी को देखिएगा तो सब ऑप्शन इसमें समाहित हो जा रहा है, सकारात्मक में है। शिक्षार्थियों से कहना चाहिए कि वे अपने अपने टिफिन बॉक्स खोले, उसके तत्वों का अवलोकन करें, इसके बाद उन्हें व्याख्या करनी चाहिए। इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। कहा जा रहा है कि जीव जंतुओं पर आधारित पाठ को पढ़ाने के बाद शीतल कक्षा चार के शिक्षार्थियों के लिए चिड़ियाघर के भ्रमण पर भ्रमण का आयोजन करती है। यह डैश डैश में शिक्षार्थियों की मदद करेगा। दैनिक समय सारणी की, पहला ऑप्शन है दैनिक समय सारणी की चर्या में बदलाव, दूसरा ऑप्शन है कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन में परिस्थितियों के साथ जोड़ना, तीसरा ऑप्शन है जीव जंतुओं को पालतू कैसे बनाया जाए इसके प्रति संवेदनशीलता विकसित करने, और चौथा ऑप्शन है जीव जंतु संरक्षण के कौशलों के विकास। तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या होगा जरा बताइए आप लोग। साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ जोड़ना। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। कहा जा रहा है नीचे दिया गया पैराग्राफ पढ़िए और जिससे गांव के एक छात्र ने अपने घर के विषय में लिखा है। मैं गांव से आया हूँ, हमारे गांव में अधिक जो है वर्षा होती है, इसलिए हमारे धरती घर धरती से लगभग 10 से 12 फीट ऊंचे हैं बने होते हैं। इन्हें मजबूत बांस के खंभों पर बनाया जाता है। ये घर अंदर से भी लकड़ी के बने होते हैं। यह गांव होना चाहिए। अब आपको बताना है ये गांव कहाँ होगा, असम में होगा या तमिलनाडु में होगा या उत्तराखंड में होगा या आंध्र प्रदेश में होगा। तो साथियों बताइए साथियों ये गांव कहाँ होगा? असम में होगा, जहां घर जो है 10 से 12 फीट ऊपर बने होते हैं, लकड़ी के मजबूत बांस के खंभों के द्वारा बनाया जाता है, याद रखिएगा। इसका right answer option number A हो जाएगा मित्रों।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से सत्य कथन को चुनिए। पहला ऑप्शन दे रखा है हाथी गदले पानी में, गंदले, गंदा पानी है, यहाँ गलती से लिख दिया गदले, गंदे पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है। वहीं जो है दो में कह रहा है अधिकांश हाथी दिन में लगभग दस घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। तीसरा में कह रहा है तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग दो सौ किलोग्राम होता है। और चौथा में कह रहा है अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग सौ किलोग्राम पत्ते खा लेते हैं। तो साथियों अब जो है आपको क्या करना है, अब ऑप्शन में देखना है क्या है ऑप्शन में। पहला ऑप्शन दे रखा है एक, तीन और चार, दूसरा ऑप्शन दे रखा है केवल एक और दो, और तीसरा ऑप्शन दे रखा है केवल दो और चार, और चौथा ऑप्शन दे रखा है केवल एक और चार। तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, केवल एक, तीन और चार। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए जो मधुबनी चित्रकला से संबंधित क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है नेक्स्ट, जो कि मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन को चुनिए। देखेंगे इन चित्रों को बनाने में नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा है इन चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछली आदि सिखाए जाते हैं। तीसरा ऑप्शन है यह लोक चित्रकला बहुत पुरानी है और इसका नाम मधुबनी नामक स्थान पर पड़ा। और चौथा है साथियों मधुबनी राजस्थान का अति प्रसिद्ध जिला है। तो साथियों चौथा तो कभी नहीं होगा, राजस्थान का मधुबनी जिला नहीं है साथियों, बिहार का जिला है। तो जिस ऑप्शन में चार होगा तो साथियों वो तो कभी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। तो साथियों अगर ऑप्शन से ही छाटिएगा तो पहला ऑप्शन में आपको चार है, दूसरा में चार नहीं है, तीसरा में चार है, चौथा में चार है। तो यहाँ आंसर, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, क्योंकि मधुबनी जो है बिहार का जिला है, राजस्थान का जिला नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, वह पक्षी कौन होगा? पहला ऑप्शन दे रखा है कौआ, दूसरा ऑप्शन दे रखा है पख्ता, और तीसरा ऑप्शन दे रखा है शकरखोरा, और चौथा ऑप्शन दे रखा है किलचिड़ी। तो बताइए सबसे ऊंची डाल पर अपना घोंसला कौन बनाता है, बताइए साथियों। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौवा। कौवा जो है ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, इसका right answer option number A हो जाएगा।
आइए साथियों, अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। रात में जगने वाले जानवर हर चीज को, पहला ऑप्शन है केवल लाल रंग में देख सकते हैं, हर रंग में देख सकते हैं। सी में कह रहा है केवल काली और सफेद ही देखते हैं, और डी में कह रहा है केवल हरे रंग में देख सकते हैं। तो मित्रों इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। तो रात में जगने वाले जानवर क्या करते हैं, केवल काली और सफेद ही देख सकते हैं। इसका right answer option number C हो जाएगा मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, हाथियों के झुंड के बारे में सही कथन को चुनिए। पहला ऑप्शन है हाथियों के झुंड में केवल हाथनियां और चौदह से पंद्रह वर्ष के बच्चे ही रहते हैं। ऑप्शन बी में वही कहा जा रहा है कि हाथियों के एक झुंड में किसी एक ही परिवार के सदस्य होते हैं। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है कि झुंड की सबसे बुजुर्ग हाथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है, तो बात सही है। ऑप्शन नंबर डी कह रहा है एक झुंड में हाथियों और बच्चों की संख्या कितनी भी हो सकती है। और वहीं साथियों आपको अब सजाना है। ऑप्शन ए में कह रहा है सी तथा डी, ऑप्शन बी में कह रहा है ए तथा बी, और ऑप्शन सी में कह रहा है ए तथा सी, और ऑप्शन डी में कह रहा है बी तथा डी। तो साथियों डी तो कभी नहीं होगा, मैं आप लोगों को बता दूं जो डी है ऑप्शन ए कभी नहीं होगा। बचा आपके पास क्या, ए बी सी। तो साथियों बी में क्या कह रहा है जरा आपको दिखा दूं। बी में कह रहा है हाथियों के एक झुंड में किसी भी परिवार के एक ही परिवार के सदस्य होते हैं। तो साथियों बी भी नहीं होगा, तो बच्चा क्या आपके पास ए और सी। तो मित्रों देखिए किस ऑप्शन में ए और सी है, तो साथियों सी ऑप्शन में ए और सी है, इसलिए इसका right answer option number C हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में एक पतली जो है पाउडर जैसी रचनाएं दिखती है, जिन्हें कहते हैं, पहला वर्तिकाग्र कहते हैं, दूसरा ऑप्शन परागकोश कहते हैं, तीसरा ऑप्शन है पराग कहते हैं या मूलांकर कहते हैं। तो बताइए मित्रों इसका राइट आंसर क्या होगा। साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पराग। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। पखड़ियों के अंदर फूल के बीच में दिखाई देने वाली पाउडर जैसी रचनाओं को हम लोग क्या कहते हैं, पराग कहते हैं। अगला क्वेश्चन, एक पब्लिक स्कूल में प्रत्येक कक्षा में लगभग वाले हैं, कुछ बच्चे शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग, विकलांग का मतलब बाधित है, ये बच्चे अन्य बच्चों के साथ उसी कक्षा में एक साथ पढ़ते हैं, परंतु पब्लिक स्कूल निम्न में से किसका अनुपालन करता है। ऑप्शन दे रखा है पहला सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का, दूसरा ऑप्शन दे रखा है समावेशी शिक्षा का, तीसरा ऑप्शन दे रखा है समवयस्क शिक्षा का, और चौथा ऑप्शन दे रखा है प्रतिपूरक अधिगम का। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा।
साथियों तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? समावेशी शिक्षा का। समावेशी शिक्षा में क्या होता है? विभिन्न अक्षमता वाले बच्चों को नियमित कक्षाओं में अन्य बिना बिना किन्हीं अक्षमता वाले बच्चों के साथ शामिल करने से है। अर्थात इस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था में असमर्थ बच्चों की शिक्षा समान बच्चों के साथ कराई जाती है। तो इसलिए इसका right answer option number B हो जाएगा मित्रों। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। कहा जा रहा है कि सरिता जो है, सरिता की शिक्षिका उसे विभिन्न सामूहिक जो है गतिविधियों में शामिल रखती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजना आदि। उसकी शिक्षिका सीखने के किस आयाम का अनुगमन कर रही है? पहला ऑप्शन दे रखा है मनोरंजन द्वारा सीखना, दूसरा ऑप्शन दे रखा है भाषा निर्देशित सीखना, तीसरा ऑप्शन दे रखा है प्रतियोगिता आधारित सीखना और चौथा ऑप्शन दे रखा है सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा? साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना। समूह चर्चा, समूह परियोजना आदि जो सामाजिक गतिविधियों के रूप में सीखने के महत्वपूर्ण आयामों में से है। इस प्रकार से सीखने से बच्चों में परिपक्वता जो प्राप्त होने के साथ साथ उनका सामाजिक विकास भी होता है, याद रखिएगा। इसलिए इसका right answer option number D होगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, रोहन के विद्यालय में एक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन एक उद्देश्य के साथ किया गया था। आपके विचार से कौन सा उद्देश्य सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला ऑप्शन दे रखा है विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना। दूसरा ऑप्शन दे रखा है शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध करना। तीसरा ऑप्शन दे रखा है विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना। चौथा ऑप्शन दे रखा है अभिभावकों को संतुष्ट करना। तो मित्रों बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? साथियों इसका सही जवाब शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना, यानी कि शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना विज्ञान प्रदर्शनियों के आयोजन का मुख्य उद्देश्य है। इसके माध्यम से शिक्षार्थियों में ऐसी नई जो है रचना अथवा विचार पैदा होता है जो पहले से ज्ञात न हो, अर्थात यह एक काल्पनिक क्रिया है, काल्पनिक क्रिया है। इसलिए मित्रों इसका right answer option number B ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है साथियों। कहा जा रहा है कि नीचे दिए गए वन आरेख का, वेन आरेख का अध्ययन कीजिए। वेन आरेख दे दिया गया है और आपको अध्ययन करके बताना है। जमीन पर रहने वाले जीव जंतु इस बॉक्स में दिया गया है, पानी में रहने वाले जीव जंतु इस बॉक्स में दिया गया है और अंडे देने वाले जीव जंतु का अलग बॉक्स है। कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन से जीव जंतु एक्स में रखे जा सकते हैं। एक्स को ध्यान रखिएगा, इसमें एक्स की जगह पे पहला शार्क, दूसरा मछली, तीसरा मगरमच्छ, चौथा ईल। तो साथियों बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मगरमच्छ।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए। निम्नलिखित में से जीव जीवन प्रक्रियाओं का कौन सा युग पेड़ पौधों और जीव जंतु दोनों में मिलता है? प्रजनन और अनुकरण, वृद्धि और प्रजनन, वृद्धि और भोजन बनाना, प्रजनन और भोजन बनाना। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा? जो आपको बताना है कौन सा युग जो जीव जंतु दोनों में मिलता है। तो क्या होता है जीव जंतु में वृद्धि और प्रजनन हर एक में होता है। तो इसका राइट आंसर साथियों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश डैश के लिए मछली घर एक्वेरियम में हवा वाला पंख पंप रखा जाता है। पहला ऑप्शन है अधिक ऑक्सीजन को पानी में घुलने घुलने देने के लिए, दूसरा ऑप्शन है मछली घर की शोभा बढ़ाने के लिए, तीसरा ऑप्शन है पानी को साफ करने के लिए और चौथा ऑप्शन है जलीय पौधों को अधिक कार्बन डाइऑक्साइड उपलब्ध कराने के लिए। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिक ऑक्सीजन को पानी में घुलने देने के लिए ताकि मछलियां जीवित रहे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में कह रहा है नहीं है। पहला ऑप्शन दे रखा है प्राकृतिक एवं सामाजिक वातावरण के बारे में उत्सुक जगाना। नेक्स्ट ऑप्शन देखेंगे मित्रों, ऑप्शन नंबर बी में कह रहा है बच्चों को खोजने की क्रियाओं में लगाना तथा व्यवहारिक क्रिया करवाना जो संज्ञानात्मक और मनस्चालक कौशलों के विकास में सहायक होती है। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषाओं का बोझ डालना। और ऑप्शन नंबर डी कह रहा है जीवन और पर्यावरण से सरोकार रखने वाले मूल्यों को आत्मसात करना। तो बताइए साथियों इसका राइट आंसर क्या होगा? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते चलिए मित्रों। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन में पहले ही कह दिया नहीं है, तो याद रखिएगा जो नकारात्मक में हो। तो साथियों इसका right answer option number C हो जाएगा, शब्दावली और परिभाषाओं का बोझ डालना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए, कहा जा रहा है पर्यावरण अध्ययन ही पाठ्य पुस्तक में रेलवे का टिकट का नमूना दिखाना। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाना क्या करता है? पहला ऑप्शन है बच्चों को रेल के किराए के बारे में बताता है। दूसरा ऑप्शन दे रखा है टिकट में प्रयुक्त विभिन्न संक्षिप्त अक्षरों का ज्ञान उपलब्ध कराता है। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है निष्कर्षों पर पहुंचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है। ऑप्शन नंबर डी में कह रहा है बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है, साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करता है। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है, साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करता है।
अगला क्वेश्चन देखा जाए जो बीज से है, कहा जा रहा है कि बीज अनुकरण अनुकूलन की अवधारणा को इस तरह सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। पहला ऑप्शन दे रखा है कक्षा में अंकुरित बीजों को दिखाना और अंकुरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करना। ऑप्शन नंबर बी में कह रहा है बोर्ड पर चित्र बनाते हुए अनुकरण के अनुकूलन के चरणों को प्रदर्शित करना। और ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। ऑप्शन नंबर डी कह रहा है अंकुरित बीजों की बीजों की फोटो दिखाना। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए जरा आप लोग। साथियों इसका राइट आंसर बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधि को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। तो साथियों इसका right answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृतिका जो घर में अधिक बात नहीं करती वह विद्यालय में बहुत बोलती है। वह कक्षा कक्ष में चर्चाओं में सक्रिय रूप में हिस्सा लेती है। यह प्रदर्शित करता है कि विद्यालय एक ऐसा स्थान है जहां उसके विचारों को सम्मान मिलता है। दूसरा ऑप्शन है शिक्षक यह मांग करता है कि बच्चों को विद्यालय में अधिक बोलना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है वह अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं करती। ऑप्शन नंबर डी में कह रहा है विद्यालय कृतिका की कक्षा में अनुशासन रखने में असफल है। तो बताइए मित्रों इसका राइट आंसर क्या होगा। साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विद्यालय एक ऐसा संस्थान है विचारों को उसको सम्मान मिल रहा है, इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं माना जाता? याद रखिएगा क्वेश्चन में आपको क्या कह रहा है, नहीं माना जाता। पहला सृजनात्मक विचार होना, दूसरा अभिव्यक्ति में नवीनता होना, तीसरा ऑप्शन में जिज्ञासा होना और चौथा ऑप्शन है बहुत ही सामग्री शीघ्रता से याद कर लेना। तो मित्रों ये तो होगा, अभिव्यक्ति में नवीनता भी होगा, जिज्ञासा भी होगा, लेकिन ये नहीं होगा। कह रहा है कि संकेत नहीं माना जाता है, इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा उपलब्ध करानी चाहिए, पहला ऑप्शन दे रखा है समान बच्चों के साथ। दूसरा ऑप्शन दे रखा है विशेष विद्यालय में माता पिता की उपस्थिति में। और तीसरा ऑप्शन देखेंगे, तीसरा ऑप्शन कहा जा रहा है विशेष विद्यालयों में समान शिक्षकों के द्वारा। और चौथा ऑप्शन कह रहा है विशेष विद्यालय में विशेष शिक्षकों के द्वारा। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों के द्वारा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका मूल उद्भव स्थान भारत नहीं है? पहला ऑप्शन है आम, दूसरा ऑप्शन है केला, तीसरा ऑप्शन है नारियल और चौथा ऑप्शन है स्ट्रॉबेरी। तो मित्रों बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? भारत में नहीं है, ये सब है, तो साथियों स्ट्रॉबेरी नहीं है, इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा।
रोहित जो है कार्ड सीट को कैंची से काटते हुए कई आकृतियां बना रहा है। इस कार्य में उस किस बल का उपयोग में लिया जा रहा है? मांसपेशीय बल या घर्षण बल या यांत्रिक बल या गुरुत्वाकर्षण बल? बताइए साथियों, इसका राइट आंसर क्या होगा? कैंची से काट रहा है तो क्या कर रहा है? मांसपेशीय बल का प्रयोग कर रहा है, इसलिए इसका right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर माउंट एवरेस्ट सबसे ऊंची पर्वत चोटी है या समुद्र तल से डैश डैश ऊंचाई पर है? बताना है मित्रों, इसका सही जवाब क्या होगा। पहला ऑप्शन है आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर, ठीक है, और दूसरा ऑप्शन है आठ अट्ठारह हजार आठ सौ अट्ठासी, तीसरा ऑप्शन है आठ हजार और चौथा ऑप्शन है आठ सौ अड़तालीस मीटर। तो साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आठ हजार आठ सौ अड़तालीस metre, option number A. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा अलग समूह से संबंधित है? स्कर्वी, रिकेटस, रतौंधी या रेबीज? अलग छांटना है साथियों, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? रेबीज जो है अलग है इन सबों से, इसलिए इसका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंद्रधनुष में रंगों का क्रम होता है कैसे? बैगनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, नील, जामुनी या लाल, या बैगनी, लाल, नील, जामुनी या नीला, हरा, पीला, नारंगी। ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है बैगनी, नील, जामुनी, पीला, नारंगी, लाल, नीला, हरा। ऑप्शन नंबर डी में कह रहा है बैगनी, नील, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। तो साथियों इंद्रधनुष में क्रम से रंग होता है, पहले बैगनी, नील जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, सबसे लास्ट में क्या होता है? लाल होता है, याद रखिएगा। सबसे स्टार्ट में बैगनी और सबसे लास्ट में लाल। तो इसका option number D right answer हो जाएगा। आज का साथियों ये लास्ट क्वेश्चन होगा। कहा जा रहा है कच्चे तेल का जो है उपयोग किया जाता है डामर बनाने में, प्लास्टिक बनाने में, पेंट बनाने में, औषधियाँ बनाने में, ड्राई क्लीनिंग में। ऑप्शन नंबर में दे रखा है एक दो तीन और बी में दे रखा है एक चार और सी में दे रखा है एक चार पाँच और डी में लिखा है उपयुक्त सभी। तो बताइए साथियों, कच्चे जो है तेल का उपयोग डामर बनाने में भी होता है, प्लास्टिक बनाने में भी होता है, पेंट बनाने में भी होता है, औषधियाँ बनाने में भी होता है, ड्राई क्लीनिंग में भी होता है। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो साथी इस चैनल पर नए हैं कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और इस, इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और शेयर कर देंगे ताकि और आपके मित्र भी देख सके जो सीटेट का तैयारी कर रहे हो या kvs की तैयारी कर रहे हो या mptet का तैयारी कर रहे हो। और साथियों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए आउट ऑफ तीस में आपको कितना मार्क्स आया, ज़रूर कमेंट करके बताइए। आपका वेट रहेगा कमेंट का। फिर मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।